Instant messaging app WhatsApp अपने यूज़र्स के लिए आए दिन नए अपडेट जारी करता है। अपडेट के ज़रिए यूज़र्स को नए फीचर्स की सुविधाएँ मुहैया कराता है। ये फीचर्स काफ़ी उपयोगी होने के साथ साथ काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होते हैं। हाल ही में WhatsApp में डार्क मोड फीचर को ऐड किया गया है। इसके अलावा और भी काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स को ऐड किया गया है, जिसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है फीचर जिससे आप Messages को अपने शेड्यूल कर सकते हैं। साथ ही साथ ऑटो रिप्लाई फीचर को भी ऐड किया गया है, यानी आप अगर जब भी चाहें अपने Messages को आप शेड्यूल कर लें। शेड्यूल करेंगे तो आपके द्वारा शेड्यूल किए हुए टाइम पे आपका मैसेज सामने वाले को डिलीवर हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप चाहते हो कि आपके पास कोई मैसेज आए, सपोज आप मैसेज के रिप्लाई करने की आप हालत में नहीं हैं, तो ऑटोमेटिकली एक सिस्टम जनरेटेड ऑटो रिप्लाई सामने वाले रेसिपेंट को चला जाएगा। तो आज का ये वीडियो मेनली बेस्ड है इसी पे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे हम अपने WhatsApp पे ऑटो रिप्लाई फीचर को इनेबल कर सकते हैं, ताकि जैसे ही हमारे पास कोई भी मैसेज आता है, अगर हम उसको रिप्लाई नहीं भी करते हैं सामने वाले को, तो हमारे एंड से एक रिप्लाई मैसेज, जनरेटेड मैसेज चला जाएगा। तो चलिए करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट और देखते हैं कि ऑटो रिप्लाई फीचर को हम WhatsApp पे कैसे इनेबल करेंगे। इस फीचर का उपयोग करने के लिए आपको प्ले स्टोर से एक ऐसे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि आपकी सेटिंग्स को अप्लाई करेगा। तो उसके लिए करते क्या है, हम सबसे पहले हम कर लेते हैं अपना प्ले स्टोर ओपन। और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे ही टाइप कर देना है WhatsApp auto reply. और जैसे ही टाइप करके आप करेंगे सर्च, सर्च करने पे आपको रिसर्च रिजल्ट्स में दिख जाए, आपको देखने को मिल रहा होगा। इसमें 4.3 की स्टार रेटिंग है, तकरीबन 21 के रिव्यू भी हैं और साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो इसको 1 मिलियन डाउनलोड्स भी हैं। इसमें करीबन 6 एम बी का ये फाइल है, आपको कर लेना है डाउनलोड। मैंने इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है, आपको इसको डाउनलोड करना होगा। चूँकि मैंने डाउनलोड कर लिया है तो मैं ओपन बटन पे हिट करूँगा तो मेरे सामने इसका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सेम टू सेम आपके साथ होगा। अभी जो भी सेटिंग्स है वो मैं अभी यहाँ पे आपके सामने अप्लाई करूँगा, तो आप इसको ठीक से देख लीजिए आपको करना क्या है, कैसे करना है। ऊपर पे देखेंगे तो आपको सबसे टॉप पे लिखा हुआ WhatsApp ऑटो, बगल में नोटिफिकेशन आइकन और शेयर का बटन बना हुआ है, फिर 3 डॉट्स हैं। आपको फिलहाल उन ऑप्शंस पे टिक करना नहीं, ना ही कुछ उनको छेड़ना है। नीचे होम, कॉन्टैक्ट्स एंड स्टैटिक्स। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट्स पे जाके आप ये सिलेक्ट कर सकते हो कि जो आपका ऑटो रिप्लाई होगा वो किसके लिए होगा, सबके लिए होगा तो एवरीवन, यानी कोई भी सिंगल मैसेज आएगा तो उसके साथ भी वो आपका मैसेज जो आपने ऑटो रिप्लाई पे मैसेज आप जनरेट करोगे वो चला जाएगा। या फिर किसी पर्टिकुलर आप बंदे को चाहते हो कि नहीं उनके साथ ऐसा हो, उनका जब मैसेज आए तो उनको ऑटो रिप्लाई जाए तो आप वो कर सकते हो, या फिर किसी ग्रुप के लिए भी आप कर सकते हो। कि यहाँ पर आपको ये चीज़ चूज़ करनी है, आप चूज़ कर लीजिएगा। फिलहाल हम होम पे जाते हैं। होम पे जाने के बाद यहाँ पर ऑटो रिप्लाई ऑफ है, इसको हम ऑन कर लेते हैं। तो जैसे ही आप ऑन करेंगे आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी। स्क्रीन आने पर आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है जहाँ पे लिखा हुआ WhatsApp ऑटो, आपको इसको यहाँ पर डिसेबल है, इसको इनेबल कर लीजिए।
अलाउ करिए। अलाउ करने के बाद फिर से आप बैक होकर वापस अपने एप्लीकेशन पे चले जाइए। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस दिखेंगे, open links, cancel and settings. आपको सेटिंग्स को कर लेना है ओपन। ओपन करेंगे, लोड होगा, लोडिंग में थोड़ा सा टाइम लगाएगा बैटरी ऑप्टिमाइजेशन में। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है कहीं पे जहाँ पे भी WhatsApp लिखा होगा। तो फिलहाल अगर नहीं लिखा हो दिख रहा है तो आपको स्क्रॉल करके तो नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको WhatsApp वहाँ पे मिल जाएगा। तो फिलहाल WhatsApp आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको उसके ऊपर हिट कर देना है। हिट करने के बाद आपको डन पे अप्लाई कर देना है। इसके बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद फिर आपको करना क्या है, यहाँ से आपका लगभग लगभग काम हो गया। अब यहाँ से आप ये देख लीजिए आपको टेक्स्ट जो ऑटो रिप्लाई जाएगा टेक्स्ट वो क्या होगा। I am busy text you later, I am driving text you later, I am sleeping text you later, can't talk now, at the movie text you later, at work text you later, in a meeting text you later. इनमें से कोई अगर आप चूज़ करना चाहें तो आप चूज़ कर लीजिए, या फिर आप अपने मन से कोई मैसेज जनरेट करना चाहें तो पेन आइकन पे हिट करके आप जनरेट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इन्हीं में से एक चूज़ कर लेता हूँ। तो मैं at work text you later पे हिट करता हूँ। हिट करने के बाद आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ऑटो रिप्लाई टेक्स्ट में at work text you later लिख गया है। ठीक है, अब ये मेरा काम हो गया ख़त्म। अब एक बार मैं लाइव डेमोन्स्ट्रेशन आपको करके दिखा देता हूँ। मैं एक अपने पहले WhatsApp की मैं अपने मोबाइल फ़ोन पे दो अलग अलग WhatsApp अकाउंट्स चलाता हूँ। तो अब मैं पहले GB WhatsApp से अपने एक मैसेज सेंड करता हूँ और देखता हूँ क्या मुझे ऑटो रिप्लाई में कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो मैं फिलहाल GB WhatsApp अपना कर लेता हूँ ओपन। अब यहाँ पे मैं जैसे ही कोई एक मैसेज सेंड करके देखता हूँ क्या मुझे ऑटो रिप्लाई मिलता है, चूँकि मैं अभी दूसरे अकाउंट पे तो हूँ नहीं। तो जैसे मैं यहाँ से भेजता हूँ, ये देखिए यहाँ से मैसेज मेरे दूसरे अकाउंट पे चला गया है और वहाँ से मुझे रिप्लाई मिला at work text you later, साथ में ऊपर लिखा हुआ है ऑटो रिप्लाई। इसका मतलब ये जो मैसेज मेरे पास आया है ये यूज़र ने यानी उस बंदे ने लिख के नहीं भेजा, ये ऑटो रिप्लाई है, ये अपने मन से रिप्लाई हुआ है, यानी अभी काम पे है वो आपको बाद में बात करेगा। I hope बहुत ही सिंपल सी ट्रिक थी, आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। ट्रिक काफ़ी हेल्पफुल है और एडवांस Messaging के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं मेनली। आप चाहते हो अगर आप कोई बिजनेस पर्पस पे WhatsApp यूज़ कर रहे हो, WhatsApp business यूज़ कर रहे हो, तो वहाँ पे आपके क्लाइंट्स को आंसर करने के लिए भी ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। आप अलग अलग Messages को रिकॉर्ड कर सकते हो अपनी इच्छा अनुसार, अपने रेसिपेंट्स के साथ आप उन Messages को शेयर कर सकते हो, और जबकि आपको खुद शेयर नहीं करना पड़ेगा, ये एप्लीकेशन खुद ब खुद उस चीज़ों को अप्लाई कर लेगा। I hope आपको ट्रिक समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर आप चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ आपके वीडियो के लिए कोई फीडबैक है, कोई रिव्यू है आप जो देना चाहते हो तो प्लीज़ आप उसे कमेंट सेक्शन पे लिख दीजिए। साथ ही साथ कोई नया टॉपिक है जिस पे आप हमारे एंड से वीडियो चाहते हो तो आप उस टॉपिक को भी लिख दीजिए। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अब बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए। Bye bye, take care.